दोस्तों हम आप लोग को बताएंगे मटन की रस्पीजों की खाने में बहुत ही तेस्टी लगती है आप लोग इसको घर में बना के जरूर ट्राइगे लिगा अगर आप लोग अच्छे लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा तो चलते हैं हमने वीडियो की तरफ यह दिखी दिखने में कितना तीश्टी लग रहा है ऐसे ही आप लोग पना के चलूर खाईए वएगा यह मैंने कठे हुए प्यास ले लिए हैं इसके बाद मैं मने मेचे लिए लेसन है इसमें और इसमें दो तेशपत्य डाले हैं उसके बाद हमें भूंदेंगे तेर्ड लालने के बाराद हम इसमें डालेंगे सेहर टकदना तीज़ भतल लोंग लाए sì दाल इइन सब डाल दएगे अजये इसमें भूब देंगे तक तक अच्छी सची प्रमानिस अच्छी से कर लिंगे वह रम isक जब इसमें प्यास डालेंगे प्यास लेशन अशन सब इसमें डाल देंगे और इसको हम पांच मिनुट तक अच्छे से भूनेंगे इसको हम अच्छे से चला देंगे बहुत ही कम समय में मैंने इसको बहुत अच्छी बनाया है प्रीस आप लोग इस बार जरूर ताय कीजिगा इसको अब हम इसमें नमक ढाल देंगे इसको चला देंगे अच्छे से चलाने के बाद हम इसको थोड़ सा ड़ देंगे बिदो मिनट के लिए पिर हम इसको खोल कर अच्छे आपको इतनी बरानी हो उसके हिसाफ से डाल लेना सब मैंने आदा के लोगोस्त लिया है अब इसको चला देंगे जलाने के बाद हम लोग इस ने अपना सारा मसाला आट करते हैं लोग वे गोष्त बड़ा है वो तो सब जानते हैं क्या क्वाथ तर्टा है उसका मसाला आट करतेंगे अगर आप लोगो इसकी विरस की चाहिए तो प्लीज कमेट में जरूर बताईएगा अब हम इस पे हल्दी डाल देंगे हल्दी डालने के बाद हम इसको अच्छे से कर लेंगे अच्छे से चला देंगे अच्छे से चला देंगे चलाने के बाद हम इसको थोड़ा सा धब देंगे जिसके अच्छे से पक जाए उसके बाद हम इसमे पानी अट कर देंगे थोड़ा सा पानी अट करने के बाद हम इसको चला देंगे अच्छे से इसको पाझ मिनट तक दस मिनट तक अच्छे से पकाएंगे जीसे कि थोड़ा सा और ब्राउणीश हो जाए उपाने डालेंगे उसके बाद कोपर बंद कर देंगे अच्छे से बंद करने के बाद हम आट सेटी लगाएंगे इसमें अब यह मुकार्ट से लग चुका है अब हम इसको खोल के देखेंगे कि पका है नहीं अब इसमें थोड़ा सा गोली मसाला या फिर इवरिस्ट मसाला डाल देंगे आदा या एक उसके बाद हम इसको चला देंगे अच्छे से यह मो कलगवग हो ही गया है अब हम इसको आधे गंटे के लिए धर देंगे तक ही अच्छे से और इसका रस्तारा हो जाए अच्छे से बढ़ेंगे इसको हम और हम इसको गरम मार्म सर्प करेंगे रोटी या चावल के साथ मैंने चावल की रेस्पी भी अपने चैनल पर अपलोड की है प्लीज जरू कि लग